ମୁହଁ ଖୋଲିଲେ ଆପ୍ ସାଂସଦ Swati Maliwal। ଦିଲ୍ଲୀରେ ମହିଳା ସୁରକ୍ଷା ନେଇ ଆପ୍ ସରକାରଙ୍କ ମୁଖା ଖୋଲିଛନ୍ତି ସ୍ୱାତି। ଏକ ସାକ୍ଷାତକାରରେ କହିଛନ୍ତି, ଆଜି ତାଙ୍କ ସହ ଯାହା ଘଟିଛି ତାହା ଆସନ୍ତାକାଲି କାହା ସହ ବି ଘଟିପାରେ। ଶକ୍ତିଶାଳୀ ଲୋକଙ୍କ ସହ ଲଢ଼ିବାକୁ ହେଲେ ସାହସ ଦରକାର। ଦିଲ୍ଲୀରେ ମହିଳା ସୁରକ୍ଷା ନେଇ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠାଇଛନ୍ତି ସ୍ୱାତି। ନିର୍ଭୟା ଘଟଣାରେ ଯେଉଁଭଳି ପୀଡ଼ିତାଙ୍କୁ ନିର୍ଯାତନା କରାଯାଇଥିଲା, ଏବେ ବି ତାହା କରାଯାଉଛି ବୋଲି କହିଛନ୍ତି Swati Maliwal।
मैं निर्भया की मम्मी से मिली थी और उन्होंने एक बात बोली थी जो मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भुला सकती। उन्होंने मुझे ये बोला था कि कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि अच्छा हुआ मेरी बेटी अब जिंदगी दुनिया में नहीं है, क्योंकि जो इस देश में न्याय पाने की जिल्लत है ना, कम से कम वो तो उसको नहीं देखनी पड़ रही। निर्भया से भी पूछा गया था कि तुम बस में क्यों गई, ऑटो में क्यों नहीं गई, रात में क्यों गई, दिन में क्यों नहीं गई, वो लड़का कौन था। तो इस तरीके की जो विक्टिम शेमिंग है ये हर लड़की के साथ होती है, ये कोई नई बात नहीं है। अब जो उनके सवाल हैं वो ये कहते हैं कि सीसीटीवी फुटेज में तो देखो कैसे चल रही है, सीधी चल रही है, वो जो एडिटेड वीडियो है उसमें तो देखो आराम से बैठी है। तो मुझे एक बात बताइए, जब आपके साथ मार पिटाई होती है तो आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या होता है? You are very agitated. Obviously there is pain, but there is agitation which takes you over. There is a very high adrenaline also running through your body. आपको अगर कोई गोली भी मार दे तब भी आप उठ के भागते हो, क्योंकि आपको अपने आप को बचाना भी है और आपको न्याय भी पाना है। तो ये कहना कि देखिए सीसीटीवी फुटेज में ये ऐसे चल रही है, पहली बात तो जहाँ तक दिल्ली पुलिस ने जो मीडिया में, अ, से बातचीत हुई है उसमें तो मीडिया में ये चल रहा है कि सीसीटीवी फुटेज तो अभी दिल्ली पुलिस के पास ही नहीं पहुँचे। तो क्या ये सीसीटीवी फुटेज बिल्कुल करेक्ट है? क्या ये डॉक्टर्ड है? And on top of it.